Welcome to INEXT exam. आज है 26 अक्टूबर 2022 और 26 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस यानी कि यूनाइटेड नेशन डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, इसीलिए हर साल 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है। अच्छा, यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? Antonio Guterres. अब मैं आपको अक्टूबर के अब तक के सारे इंपोर्टेंट डे रिवाइज कराता हूं। 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। इतने इंपोर्टेंट डे 1 अक्टूबर को मनाए गए। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ये 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। 12 अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। 13 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया। 14 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस मनाया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है। 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस और ग्रामीण महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया गया। 17 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया गया। 20 अक्टूबर को विश्व सांख्यिकी दिवस और राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया। 21 अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस मनाया गया। 22 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हकलाहट जागरूकता दिवस मनाया गया। 23 अक्टूबर को तेल दिवस और आयुर्वेद दिवस मनाया गया। और अब 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस और यूनाइटेड नेशन डे मनाया गया है। तो ये अब तक के अक्टूबर के इंपॉर्टेंट डे हैं, ये आपको याद रखने हैं। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट डे आपको तभी याद रहेंगे जब कोई भी इंपॉर्टेंट डे आए, उस मंथ के सारे इंपॉर्टेंट डे आप बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करो। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एफ ए टी एफ ने किस देश को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया है? तो अभी एफ ए टी एफ ने म्यांमार को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उच्च जोखिम वाले देशों की सूची, इसे ब्लैक लिस्ट कहा जाता है, इसमें अभी म्यांमार को शामिल किया है। एक्चुअल में टेरर फंडिंग को रोकने और मनी लॉन्ड्रिंग के रोकने के लिए म्यांमार के पास कोई ठोस प्लानिंग नहीं है, इसलिए एफ ए टी एफ ने म्यांमार को इस उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया है। अभी एफ ए टी एफ ने चार साल बाद अपनी ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को बाहर किया था। अच्छा, एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई? 1989 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? टे राजा कुमार। कौन है? टे राजा कुमार। अब म्यांमार को शामिल किया है तो ये है म्यांमार। म्यांमार की कैपिटल क्या है? नेपिडो। म्यांमार की करेंसी क्या है? बर्मिस क्याट। और म्यांमार की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिन मांग हेंग। कौन है? मिन आंग हेंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दसवीं राष्ट्रीय पेनकैक सिलाट चैंपियनशिप का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी श्रीनगर में शेर ए कश्मीर इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम में दसवीं राष्ट्रीय पेनकैक सिलाट चैंपियनशिप का उद्घाटन हुआ। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। अच्छा, लगभग तीन दशक के बाद श्रीनगर में पहला मल्टीप्लेक्स खुला है, यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश चीन को पछाड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार बना है? तो अभी नीदरलैंड चीन को पीछे छोड़कर भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात बाजार बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नीदरलैंड बना तो ये है मैप में नीदरलैंड। नीदरलैंड की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की करेंसी क्या है?
यूरो और नीदरलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मार्क रूट। कौन है? Mark Rutte. Next question है, हाल ही में S J V N L ने किस राज्य में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की है? तो S J B N L ने अभी उत्तर प्रदेश में 75 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाओं को चालू करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब पहले तो S J B N L, इसकी फुल फॉर्म क्या है? सतलुज जल विद्युत निगम। इसकी स्थापना कब हुई? 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? शिमला में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड चेयरमैन कौन है? नंदलाल शर्मा। कौन है? नंदलाल शर्मा। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। अभी लखनऊ में एस सी आर डेवलप किया जाएगा। जैसे दिल्ली में नेशनल कैपिटल रीजन है, उसी तरह लखनऊ में बनेगा state capital region. Uttar Pradesh के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की। उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला और उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने from dependence to self reliance पुस्तक लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है डॉक्टर बिमल जालान ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अर्थशास्त्री हैं डॉक्टर बिमल जालान, इन्होंने from dependence to self reliance नामक पुस्तक लिखी। अच्छा, अभी शशि थरूर ने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी थी। सोजर्ड मारिन ने एक नई किताब बिल पावर लिखी। Indian banking in retrospects 75 year of independence नामक पुस्तक आशुतोष राराविकर ने लिखी थी। अच्छा, lion of skies Hardit Singh Malik the royal air force and first world war, ये पुस्तक लिखी थी स्टीफन वार्कर ने। तो ये अभी रिसेंट की इंपॉर्टेंट बुक है, ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो अभी अमन सहरावत अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं मात्र 16 वर्षीय अमन सहरावत। अच्छा, ये अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप ये कहां पे हो रही है? तो ये हो रही है स्पेन के पोंटेवेद्रा में। कहाँ पे? स्पेन के पोंटेवेद्रा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश शतरंज खेलने वाले शीर्ष बारह देशों में शामिल हुआ है? तो अभी अपना देश भारत, चीन, अमेरिका और नीदरलैंड के साथ शतरंज खेलने वाले टॉप ट्वेल्व कंट्रीज में शामिल हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने भारत का तीसरा पेरिस 2024 ओलंपिक कोटा जीता है? तो ये स्वप्निल कुसाले ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। स्वप्निल कुसाले ये एक निशानेबाज हैं। इन्होंने अभी मिस्र के काहिरा में चल रही आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में तीसरा पेरिस 2024 ओलंपिक कोटा जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने एस सी एस टी के लिए आरक्षण बढ़ाने वाले अध्यादेश को मंजूरी दी? तो अभी कर्नाटक के गवर्नर ने एस सी एस टी के लिए आरक्षण बढ़ाने वाले अध्यादेश को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एससी के लिए जो अभी तक आरक्षण पंद्रह प्रतिशत था, इसे बढ़ाकर सत्रह प्रतिशत कर दिया गया है और एसटी के लिए जो आरक्षण तीन प्रतिशत था, उसे बढ़ाकर अब सात प्रतिशत कर दिया गया है। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी कर्नाटक सरकार ने विधानसभा में कन्नड़ भाषा व्यापक विकास विधेयक 2022 पेश किया। कर्नाटक के राज्यपाल ने धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी। कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ऐसा आउटरीच के साथ समझौता किया है। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर नेशनल पार्क है, अंसी नेशनल पार्क है, नगरहोल नेशनल पार्क है, बनरघट्टा नेशनल पार्क है और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क है। कर्नाटक के दो डांस इंपॉर्टेंट है, यक्षगण और डोलू कुनीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा में भारत ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धा ने भारत ने रजत पदक जीता और पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। दोनों आपको याद रखने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जम्मू कश्मीर में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर में पहाड़ियों को एसटी का दर्जा देने की घोषणा की। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में लगभग तीन दशक के बाद पहला मल्टीप्लेक्स खुला है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ने 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज अभी राष्ट्र को समर्पित किया। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दाचीगाम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। जम्मू कश्मीर में डल झील है और बुलर झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवाती तूफान सित्रांग को किस देश ने नाम दिया है? तो ये जो नाम दिया गया है सित्रांग, ये नाम दिया है थाईलैंड ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब थाईलैंड, तो ये है मैप में थाईलैंड। थाईलैंड की कैपिटल क्या है? बैंकॉक। थाईलैंड की करेंसी क्या है? थाई बहत। और थाईलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Prayut Chan o cha. Next question है, हाल ही में जैक्सन ग्रीन किस राज्य में हरित परियोजनाओं के लिए बाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगी? तो जैक्सन ग्रीन ये एक कंपनी है, ये अभी राजस्थान में हरित परियोजनाओं के लिए 22,400 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान की गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी पांचवां दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में हुआ। जस्टिस पंकज मित्तल राजस्थान हाईकोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश बने। अडानी ग्रीन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया। राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घाना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 United States Formula One Grand Prix किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टप्पन ने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। रेडबुल कंपनी के ड्राइवर है मैक्स वर्स्टप्पन। इन्होंने 2022 United States Formula One Grand Prix जीता। अच्छा, अभी जापानी फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। Singapore Formula One Grand Prix ये सर्जियो पेरेज ने जीता। 2022 Dutch Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। सेबेस्टियन वेटल ने फार्मूला वन से संन्यास की घोषणा की। 2022 फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। British Formula One Grand Prix ये कार्लोस सैंज ने जीता। Formula One 2022 Monaco Grand Prix ये सर्जियो पेरेज ने जीता। और Formula One Emilia Romagna Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता है। तो फार्मूला वन से रिलेटेड इतने क्वेश्चन अभी आपको याद रखने हैं।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया। तो अभी श्रीलंका में राष्ट्रपति की शक्तियों को कम करने वाला संवैधानिक संशोधन पारित किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.